औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Class 11th chemistry, some basic concepts of chemistry. बेटा ये वाले चैप्टर में इट्स लेक्चर नंबर 1। तो इसमें हमें बेसिक कंसेप्ट जो आप लोग बहुत पहले से पढ़ते आ रहे हैं उन सबों के बारे में है। तो सबसे पहले हमें कुछ इससे पहले जो मैं पढ़ाने जा रही हूँ उससे पहले कुछ पोर्शन है जिसमें हमें एलिमेंट क्या होता है, कंपाउंड क्या होता है, केमिस्ट्री के इम्पोर्टेंस क्या है, एटम मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, solid liquid state, solid state, gaseous state क्या होता है, देन सोसला mixtures, homogeneous mixture, heterogeneous mixture, ये सारा है। उनके बारे में मैं यहाँ पे नहीं पढ़ाऊँगी क्योंकि वो सारा हम पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, तो आज मैं यहाँ पे पढ़ाने जा रही हूँ that is law of chemical combination, laws of chemical combination. इसमें हम पढ़ेंगे बेटा कि जब रिएक्टेंट्स आपस में मिलके प्रोडक्ट्स का फॉर्मेशन करते हैं, कन्वर्जन होते हैं रिएक्टेंट्स प्रोडक्ट्स में, तो उसके बेसिस पे कुछ सर्टेन लॉज दिया गया है जिनको कहा जाता है लॉज ऑफ केमिकल कम्बिनेशन। ये आप लोगों ने नाइन्थ में स्टार्ट किया था, नाइन्थ क्लास में जब आप लोग थे तो उसमें आप लोगों ने दो लॉज पढ़ा था इसका, एक है law of conservation of mass and another one is the law of constant proportion. थोड़ा ब्रीफली हम उन दोनों के बारे में भी पढ़ते हैं। First law is law of conservation of conservation of mass. ठीक है, ये पढ़ा था। Law of conservation of mass हमें क्या बोलते हैं, सबसे पहले इसको एंटोनी लवोज़ियर ने इन लगभग 1789 में इसको प्रपोज किया था। उन्होंने क्या बोला कि जब भी कोई केमिकल रिएक्शन करेंगे, जब भी हम किसी मैटर पे कोई केमिकल चेंज करेंगे, केमिकल और फिजिकल चेंज, तो उनका मास जितना हमने लिया उतना हमें बाद में वापस मिलना चाहिए। मीन्स केमिकल रिएक्शन के दौरान हम रिएक्टेंट्स लेते हैं, उनको आपस में कंबाइन करते हैं, उसमें केमिकल चेंज करते हैं, तो उससे हमें एक नया प्रोडक्ट बनता है जिसको हम चीज़ बनता है जिसको हम प्रोडक्ट कहा जाता है। नहीं, रिएक्टेंट में हमने जितना मास लिया उतना हमें प्रोडक्ट में मिलना चाहिए, उसी को कहा जाता है law of conservation of mass, mass को कंजर्व रखना। ठीक है, तो इसमें सबसे पहले हम कहेंगे, इसमें इस तरीके से लिखेंगे, this law was proposed by Antoine Antoine Lavoisier Zier in 1780 Nine. It states it states uh, it state during a chemical reaction, during a chemical reaction, the total mass of the reactant is always equals to the total mass of the products. ठीक है, क्या कहा इसने? ये कहा कि जब भी हम कोई केमिकल रिएक्शन करेंगे, जितना रिएक्टेंट में हम मास ले लेंगे उतना प्रोडक्ट में हमें मास वापस मिलना चाहिए। फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल एक रिएक्शन से हम समझा देते हैं। फॉर एग्जांपल कैल्शियम कार्बोनेट, जब मैं इसको हीट करूँगी, कैल्शियम कार्बोनेट जब हम हीट करते हैं तो वो डिकम्पोज हो जाता है calcium oxide plus carbon dioxide. ठीक है, यहाँ पे देख लो बेटा, कैल्शियम कार्बोनेट का कितना मास, कैल्शियम का होता है एटॉमिक मास 40, कार्बन का होता है 12 और ऑक्सीजन एक का होता है 16, यहाँ पे 3 है तो 16 इंटू थ्री होगा। लाइक वाइज यहाँ पे जो हमारा प्रोडक्ट है, एरो के इस साइड में जो प्रोडक्ट है, calcium 40, oxygen 16 plus carbon 12 plus oxygen है एक का 16 होता है, दिखेंगे उत्पन्न इंटू टू। जब हम ये सारे प्लस करेंगे तो यहाँ पे हमें 100 ग्राम्स मिलेंगे, यहाँ पे भी हमें क्या मिलेंगे, 100 ग्राम्स। नी जितना हमने लिया उतना हमें वापस मिला कैल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में। इट मीन्स हम इस रिएक्शन से ये सम, समझ सकते हैं, if we take 100 grams of calcium carbonate, when it get decomposed, it results in the formation of calcium oxide of 56 grams and 44 grams of carbon dioxide. अगर 56 और 44 को मिलाएंगे तो we get 100 grams. ठीक है, तो ये लॉ हमें ये बोलता है और हमने ये आप लोगों को नाइन्थ में भी आप लोगों ने पढ़ा होगा। या हम इसको दूसरे लफ्ज़ में इस तरीके से लिख सकते हैं, इन अदर वर्ड्स हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि matter, all these are matter, matter can neither be neither be created nor destroyed during any physical and chemical change change ठीक है। And hence and therefore therefore this law is also known as law of indestructibility destructibility indestructibility of matter. ठीक है, अब हम दूसरे लफ्ज़ में ये भी कह सकते हैं कि मैटर जो है ना वो क्रिएट होगा ना डिस्ट्रॉय होगा। जब भी हम मैटर में कोई फिजिकल या केमिकल चेंज करेंगे तो जितना है उतना रहेगा, ना खुरा ना ना वो बढ़ेगा ना वो घटेगा, कम होगा, जितना है उतना रहेगा। That is why this law is also known as, on the base of this, this law is also known as law of indestructibility of matter भी कहते हैं। ठीक है, ये हो गया हमारे पास फर्स्ट लॉ। अब हमारे पास सेकंड लॉ आ जाता है, लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। ये भी आप लोगों ने नाइन में पढ़ा था, law of constant proportion which is also known as law of definite proportion. ठीक है, नाम से पता चल जाता है हमें प्रोपोर्शन को, उनके रेशो को, रेशो को हमें क्या रखना है, उसको बरकरार रखना है, कांस्टेंट रखना है। ठीक है, सबसे पहले इस लॉ को किसने दिया था, ये आप लोगों ने पढ़ा हुआ है। This law was given by Joseph Proust ने दिया था इन 1799 में। ठीक है, ये क्या कहते हैं, it states, it states, it states a chemical compound contains the same elements in a definite proportion by mass irrespective of the sources, sources from which it is obtained. ठीक है, देखो यहाँ पे क्या बोलता है, ये लॉ जो जोसेफ प्रोस्ट ने दिया था इन 1799, it states a chemical compound contain, जब भी कोई केमिकल रिएक्शन होने के बाद जो कंपाउंड फॉर्मेशन होगा, कंटेन द सेम एलिमेंट्स, उसमें एलिमेंट्स सबों में सेम होगा इन ए डिफिनिट प्रोपोर्शन, एक खास अपने अपने फिक्स्ड रेशो में, by mass irrespective of the source from which it is obtained, उसके सोर्स पे डिपेंड नहीं करेगा। मतलब देख लो, इस चीज़ को समझाने के लिए मेरे पास वाटर है। वाटर के हमें बहुत सारे सोर्सेस हैं पानी को लाने का। मैं लाऊँगी रेन को कलेक्ट करके, मैं लाऊँगी ग्लेशियर से, मैं लाऊँगी स्ट्रीम से, मतलब कहीं से भी मैं लाऊं तो मुझे इतने, मेरे पास बहुत सारे सोर्स है पानी को लाने की, ठीक है। तो जब मैं रेन में से कलेक्ट करूंगी तो वो किसका बना होगा, उसमें भी क्या होगा, वाटर होगा, इसमें भी होगा H2O, इसमें भी होगा H2O। जब मैं रेन से लाऊंगी जो पानी, उसमें क्या होंगे element, hydrogen and oxygen. Glacier से जो मैं पानी लाऊंगी उसमें भी होंगे हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। स्ट्रीम से मैं पानी लाऊंगी उसमें भी होंगे हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। नी एलिमेंट्स उन सेम। और इनका जो रेशो, हाइड्रोजन कितना हाइड्रोजन कितना ऑक्सीजन के साथ मिल के वाटर बनाएगा, उसका रेशो भी हमेशा सेम होगा, उनके सोर्स पे डिपेंड नहीं करेगा। सोर्स आप जहाँ से भी लाओ लाओ, लेकिन जो रेशो है और जो एलिमेंट्स है वो हमेशा उस कंपाउंड में सेम होंगे, सोर्स पे डिपेंड नहीं करेगा, ठीक है। तो इनका होता है जैसे कि हाइड्रोजन समदुक H2O, ये हाइड्रोजन चिची एटॉमिक मास पिन ngata 1, निश छाना का तो ngata सो 2, ऑक्सीजन का है 16, या 2 1 2, 2 8 16, 1 is to 8। हमेशा उसका रेशो कितना होगा, 1 is to 8 होगा। चाहे पानी आप जहाँ से भी लाओ, ग्लेशियर से लाओ, कहीं से भी लाओ, एलिमेंट्स भी हमेशा जहाँ से भी लाओगे हमेशा उसमें जो एलिमेंट्स होंगे वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होगा, और उनका रेशो जिस रेशो में वो मिल के वाटर कंपाउंड का फॉर्मेशन करेगा उसका रेशो भी हमेशा सेम होंगे 1 is to 8। अगर इफ 1 हम हाइड्रोजन ले लेंगे तो 8 टाइम्स हमें ऑक्सीजन लेना है वाटर मॉलिक्यूल को फॉर्मेशन करने के लिए। यही बोलता है रेशो हमेशा सेम रहेगा। That is why this law is known as definite proportion भी कहा जाता है, और इसी लॉ को हम क्या कहते हैं, है कांस्टेंट प्रोपोर्शन भी कहा जाता है। यहाँ तक रख लेते हैं, इसके बाद हम नेक्स्ट वाले लेक्चर में करते हैं। Thank you बेटा, थैंक यू सो मच, खुदा हाफिज़।